हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा तीन के विषय हिंदी के सप्ताह चौबीस की वर्कशीट को Solve करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है जब मुझको साँप ने काटा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। प्रश्न एक है, निम्नलिखित शब्दों पर चंद्रबिंदु या फिर अंकी बिंदु का उचित प्रयोग करें। तो बच्चों, चंद्रबिंदु को क्या कहते हैं? अनुनासिक। और बच्चों, अंकी मात्रा को क्या कहते हैं? अनुस्वार। तो बच्चों, फर्स्ट है स आप है, तो बच्चों इस पर हम क्या लगाएंगे? चंद्रबिंदु सांप। नेक्स्ट है बै दे, तो बै के ऊपर अंकी मात्रा लगाएंगे बंद। नेक्स्ट है फे ऊ के फूक, तो बच्चों फे पर हम कौन सी मात्रा लगाएंगे? चंद्रबिंदु फूक। नेक्स्ट है उ गे लई उगली, तो बच्चों ऊ के ऊपर हम कौन सी मात्रा लगाएंगे? चंद्रबिंदु उंगली। नेक्स्ट है डे आट है डांट, तो बच्चों आ पर हम कौन सी मात्रा लगाएंगे? चंद्रबिंदु डांट। नेक्स्ट है वह है आ वहा, तो बच्चों आ पर हम चंद्रबिंदु लगाएंगे वहाँ। नेक्स्ट है ए दे रे, तो ए पर हम अंकी मात्रा लगाएंगे अंदर। नेक्स्ट है मैं त्रय, तो बच्चों मैं पर लगाएंगे अंकी मात्रा मंत्र। नेक्स्ट है मैं ऊ है, तो बच्चों मैं पर लगाएंगे चंद्रबिंदु मुंह। नेक्स्ट है ते ऊ रहते तुरंत, तो बच्चों रे पर लगाएंगे अंकी बिंदी तुरंत। अब बच्चों प्रश्न नंबर दो है, दिए गए वाक्यों में अशुद्धियां हैं, उन्हें सही करके लिखिए। तो बच्चों फर्स्ट है गायब हो गया पास की झाड़ी में सांप, तो बच्चों कैसे लिखेंगे? सांप पास की झाड़ी में गायब हो गया। नेक्स्ट है गोद में उठाकर भागे चट वह, तो बच्चों वह चट गोद में उठाकर भागे। नेक्स्ट है खतरे से बाहर अब बच्चा है, तो बच्चों इसे हम कैसे लिखेंगे? अब बच्चा खतरे से बाहर है। नेक्स्ट है बहुत सी चीज़ें भेंट में भेजी नाना ने उसके लिए, तो बच्चों कैसे लिखेंगे? उसके लिए नाना ने बहुत सी चीज़ें भेंट में भेजी। नेक्स्ट है उचित उत्तर का चुनाव करके सही का निशान लगाइए। तो बच्चों यहाँ पर प्रश्न है, कहानी में लेखक it means Shankar को किसने काटा था? सांप ने या फिर बर्र ने? तो बच्चों कहानी में शंकर को बर्र ने काटा था। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, इस पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है लेखक के नाना जी ने उनका इलाज कैसे करवाया? तो बच्चों ऑप्शन है दवाई से, झाड़ फूंक से। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, झाड़ फूंक से करवाया। नेक्स्ट है लेखक के नाना और नानी उनकी बात इसलिए नहीं सुन रहे थे क्योंकि वो घबराए हुए थे या फिर वो सुनना नहीं चाहते थे। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, वो घबराए हुए थे। नेक्स्ट है क्या सभी सांप जहरीले होते हैं? तो बच्चों गलत है, नहीं। तो इसका आंसर है बच्चों ऑप्शन नंबर फर्स्ट।
नेक्स्ट है, लेखक को बूढ़े आदमी ने किस चीज़ के बर्तन से पानी पिलाया? ऑप्शन में है बच्चों स्टील के, पीतल के। तो बच्चों किसके बर्तन से पिलाया? पीतल के। तो आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। अब बच्चों प्रश्न नंबर चार, नीचे दिए गए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का चयन करें। तो बच्चों यहाँ पर शब्द हैं डरपोक, शरारती, होशियार, शर्मीला, निडर, नादान। तो बच्चों जो शर्माता हो उसे क्या कहते हैं? शर्मीला यहाँ पर लिखेंगे। नेक्स्ट है जो डरता हो उसे क्या कहते हैं? डरपोक। जो नहीं डरता हो निडर, जो शरारत करता हो शरारती, जो ना समझ हो उसे क्या कहेंगे? नादान। जो समझदार हो उसे क्या कहते हैं? होशियार। बच्चों आप रोजाना सुलेख के लिए अपनी हिंदी की किताब से कुछ पंक्तियाँ व शब्द लेंगे और उन्हें रोजाना लिखने व पढ़ने का अभ्यास करेंगे। संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। जितना अधिक आप पढ़ेंगे उतनी ही अधिक चीज़ें आप जान पाएंगे। आप जितना अधिक सीखेंगे आप उतनी ही अधिक जगहों पर जाएंगे। भूरा रंग, बच्चों आज भूरे रंग का कोई भी खाना जैसे कि चीकू, कीवी, उबले आलू, चॉकलेट शेक, बॉर्नवीटा मिल्क या कोई अन्य पदार्थ खाएं या फिर पिएं। खेल में आज आप खेल खेलेंगे, पार्सल पास करना, अपने परिवार के साथ खेलेंगे। गतिविधि अपने बड़ों की मदद से अपनी नोटबुक में एक शब्द रेल तैयार करें। दैनिक दिनचर्या, अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें और प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। अब बच्चों भारत की स्वतंत्रता के पिछहत्तरवें वर्ष के अवसर पर की जाने वाली गतिविधि। भगत सिंह पर पांच पंक्तियां लिखिए। तो बच्चों पिक्चर में कौन है ये? भगत सिंह। वीर भगत सिंह भारत के एक महान स्वतंत्रता सेनानी थे। इट मीन्स जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई लड़ी। भगत सिंह का जन्म 28 सितंबर 1907 पंजाब राज्य के लायलपुर जिला के बंगा नामक गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम सरदार किशन सिंह और माता का नाम विद्यावती कौर था। भगत सिंह 12 साल की उम्र में ही क्रांतिकारी गतिविधियों से जुड़ गए थे। उन्होंने राष्ट्रीय युवक संघ की स्थापना भी करी थी। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.